english vocabulary की इस वीडियो में हम देखेंगे रूट वर्ड्स के बारे में, जानेंगे कुछ रूट वर्ड्स को, उससे रिलेटेड कुछ Examples देखेंगे, साथ ही हम मैं बताऊंगा आपको क्या उनकी मीनिंग्स होती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हेलो, मेरा नाम चंद्रहास है, Study Smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, english vocabulary से आज हम देखेंगे रूट वर्ड्स के ऊपर एक छोटी सी वीडियो। छोटी इसलिए है क्योंकि पहली बार ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, तो अगर आपको पसंद आए इस तरह की वीडियो तो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, तो इसको मैं आगे और बढ़ाऊंगा। यहाँ पे मैं आपको कुछ रूट वर्ड्स के बारे में बताऊंगा। रूट वर्ड्स का मतलब क्या है कि ये शब्दों का कुछ ऐसे समूह हैं कि अगर आपको इनके बारे में जानकारी होती है कि इसका मतलब क्या होता है, तो अगर कहीं भी स्पेलिंग में आपको इस तरह के वर्ड्स मिलते हैं तो आप, मैं नहीं कह रहा कि पूरी स्पेलिंग को देख करके आप पूरे वर्ड का मतलब समझ जाएंगे, लेकिन आपको टोन समझ में आ जाएगी, किस दिशा में वो आपका आगे बढ़ेगा ये समझ में आ जाता है। तो बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है इस तरह का। अगर रूट वर्ड आपको तैयार है, अच्छी खासी आपके पास लिस्ट तैयार है, दिमाग में है, तो बहुत आसानी होती है कि कई बार ऐसा भी होता है कि हम मिस कर जाते हैं स्पेलिंग्स को, या फिर कई बार ऐसे ऐसे वर्ड्स हमको मिलते हैं जो पहली बार देखे होते हैं। लेकिन अगर रूट वर्ड्स की हमको पहचान होती है तो हम समझ पाएंगे कि ये वर्ड आपका पॉजिटिव है, नेगेटिव है, किस सेंस में क्या बातें कही जा रही हैं। तो यहाँ पे मैं आपको Meaning भी बताऊंगा, उससे जो Examples निकलेंगे उनकी। पहला यहाँ पे जो रूट वर्ड है वो क्या है, एम्बुल। ये जो आपका वर्ड है एम्बुल, इसका Meaning क्या होता है, तो ये इसका मतलब होता है to walk, take steps, move around, मतलब चलने से ये आपका रिलेटेड है, मतलब वॉक करने से ये रिलेटेड होता है। तो कहीं भी आपको ये लगा हुआ मिलता है एम्बुल, तो उसका मतलब वो वर्ड किसी ना किसी चीज़ में चलने के बारे में बात हो रही है। इसके Examples क्या हैं देखिए, जैसा पह, पहला एग्जाम्पल क्या है, सोमनैम्बुलिस्ट। इसका मतलब क्या होता है, नींद में चलने वाला। मतलब कुछ लोगों को बीमा, बीमारी होती है तो उसे हम क्या कहते हैं, सोमनैम्बुलिज्म। तो उसका मतलब क्या होता है, जो नींद में चलता है आदमी उसे कहते हैं कि वो सोमनैम्बुलिस्ट है, मतलब वो नींद में चलता है। तो यहाँ पे अगर आप देखिए तो ये आपको रूट वर्ड मिलता है क्या, एम्बुल, जिसका मतलब जो रूट क्या है, इसका मतलब है चलने से, ठीक है। और आगे जो इसके लग गया है इसका मतलब क्या होगा, नींद में चलने से रिलेटेड ये होगा। english में हम स्लीप वॉकर जिसे कहते हैं। इसी से एक और रिलेटेड वर्ड है क्या है, एम्बुलेटरी। एम्बुलेटरी का मतलब क्या होता है, चलने वाला, या फिर हम कह दें कि जो चलने में सक्षम हो, एबल टू वॉक अबाउट। या फिर कई बार इसका अर्थ आपको देखने को मिलेगा औषधालय या चिकित्सालय के रूप में, मतलब जहाँ पे लोग आते जाते रहते हैं, तो उससे भी रिलेटेड ये होता है एम्बुलेटरी। फिर क्या है, ये तीसरा वर्ड देखिए इससे रिलेटेड क्या है, पेरेम्बुलेट। पेरेम्बुलेट का मतलब क्या होता है, to travel over through specially on foot, मतलब सैर करना। अगर आप कहीं जा रहे हैं पैदल चल करके, तो उसे हम कहते हैं परैम्बुलेट या सैर करना हिंदी में हम कह सकते हैं, इसका अर्थ होता है। ये भी क्या है, देखिए चलने से रिलेटेड है। यहाँ भी आपको रूट वर्ड मिलता है, यहाँ भी आपको रूट वर्ड मिलता है एम्बुल। एम्बुल का मतलब क्या होगा, चलने से। तो कहीं भी अगर आपको ये एम्बुल मिलता है तो इतना तो आप समझ सकते हैं कि उसका मतलब क्या होगा, चलने से रिलेटेड वो होगा। इसी तरह एक और आपका वर्ड क्या है, इसे हम कहते हैं फोनैम्बुलिस्ट। फोनैम्बुलिस्ट का मतलब क्या होता है, रस्सी पे चलने वाला नट। मतलब जैसे देखते हैं कुछ लोग करतब दिखाते हैं सड़कों पे, रस्सी पे जो चलते हैं, ये english में कहें तो टाइट रोप वॉकर जिसे कहते हैं। तो रस्सी पे जो चलते हैं उनके लिए ये वर्ड यूज होता है फनैम्बुलिस्ट। तो यहाँ पर भी देखिए तो आपको रूट वर्ड मिलता है क्या, एम्बुल। ओके, इसका मतलब क्या, चलना। और इसी तरह ये एम्बुलेंस का मतलब तो आप समझते ही होंगे। तो ये सारे वर्ड में क्या कॉमन है, रूट वर्ड इनका क्या है, एम्बुल है। जरूरी नहीं कि शुरुआत में ही हो या बीच में हो या आखिरी में ही हो, लेकिन ये आपका आएगा तो उसका मतलब क्या हो जाएगा, वो चलने से रिलेटेड होगा। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। अब इस तरह के और शब्द आप ढूंढिएगा, ढूंढ करके मुझे भी बताइएगा कि इससे रिलेटेड और आपको शब्द क्या मिले हैं। ओके, दूसरे वर्ड पे मैं चलता हूँ। दूसरा वर्ड क्या है आपका, एगॉन। एगॉन का मतलब क्या होता है, कंटेस्ट या फिर स्ट्रगल। ठीक है, कंटेस्ट मतलब जब कहीं पे एक पक्ष या दो पक्ष की बात हो, बीच में कोई प्रतिद्वंदिता हो तो कंटेस्ट हो जाएगा। स्ट्रगल संघर्ष से रिलेटेड आपका होता है। तो एगॉन कहीं पे लगा होगा तो वहाँ पे ये दोनों मीनिंग्स आपकी निकल के आती हैं। जैसे यहाँ पे देखिए क्या है, एगोनी। एगोनी इसी से आपका वर्ड बना हुआ है। यहाँ पे क्या है, एगॉन है, इसका मतलब क्या होता है, तीव्र पीड़ा या जो स्ट्रगल कह लें कि एक्सट्रीम फिजिकल और मेंटल सफरिंग, कि जब बहुत ज़्यादा आपको फिजिकल या फिर मेंटली भी आपको कोई सफरिंग हो रही हो, तड़प रहे हो आप, तो वो क्या होती है, एगोनी। इसी से एक और वर्ड आपका बना है एंटागोनिस्ट। यहाँ भी देखिए क्या है, एगोन आएगा, इसका मतलब क्या होता है, विरोधी, मतलब कोई एक ऐसा पर्सन जो आपका प्रतिद्वंदी हो। ठीक है, जैसे अगर आप किसी पार्टी में हैं तो आपका जो प्रतिपक्ष वाला होगा वो क्या होगा, एंटागोनिस्ट होगा, आपका क्या होगा, प्रतिद्वंदी होगा। Okay, a person who actively opposes और is hostile to someone और समथिंग, मतलब कोई ऐसा व्यक्ति जो आपका जबरदस्त विरोधी हो। ठीक है, एकदम वो होगा, क्या होगा, एंटागोनिस्ट। इसी तरह आपका क्या होता है, प्रोटागोनिस्ट। प्रोटागोनिस्ट को कई बार हिंदी में हम लोग जैसे ये समझ लीजिए कि नायक कहते हैं, जो लीड करता है आगे, उसके लिए हम यूज़ करते हैं प्रोटैगोनिस्ट। यहाँ भी क्या है, एगॉन है, an important supporter of an idea और पॉलिटिकल सिस्टम। ये भी क्या आपका कंटेस्ट करता है किसी एक आइडिया या पॉलिटिकल सिस्टम के लिए, क्या होता है, प्रोटैगोनिस्ट। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा एगॉन। नेक्स्ट बढ़ता हूँ मैं, तीसरा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एंथ्रोप। एंथ्रोप का मतलब क्या होता है, मैन से रिलेटेड होता है, मतलब मानव जाति। मैन का मतलब आदमी नहीं, मानव जाति से ये रिलेटेड होता है। और इस पे बहुत सारे वर्ड आपको देखने को मिलेंगे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। जैसे पहला क्या है, फिलेंथ्रोपी। फिलेंथ्रोपी में देखिए यहाँ पे आपको मिलेगा एंथ्रोप, ये आपको मिलता है एंथ्रोप, ये रूट वर्ड आपको मिल जाता है। एंथ्रोप का मतलब अगर आपको पता होगा मानव जाति से रिलेटेड है तो आप बड़े आसानी से बता पाएंगे इसके अलग-अलग अर्थ को, और ये समझ पाएंगे कि मानव जाति के ऊपर ही कुछ ना कुछ बना होगा, कुछ और इसका अर्थ निकलेगा, लेकिन होगा ये मानव जाति से ही रिलेटेड। जैसे फिलेंथ्रोपी का मतलब क्या होता है, परोपकार, या फिर कह सकते हैं किसी के लिए दयालु हृदय अगर कोई हो जो गरीबों की या मानव सेवा करता है उसे हम क्या कहते हैं? फिलेंथ्रोप कहते हैं, नाउन होता है। और फिलेंथ्रोपी का मतलब क्या हो गया? परोपकार। The desire to promote the welfare of others, जो दूसरों के भलाई के बारे में ही सोचता है। जैसे बहुत बड़े बड़े लोग होते हैं, जैसे अगर मैं बिल गेट्स की बात लूँ तो उनके अब आगे क्या लगता है, वो आपके सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री से रिलेटेड तो हैं, लेकिन अब फिलेंथ्रोपिस्ट हो गए हैं, क्योंकि वो अपनी फाउंडेशन की हेल्प से या फाउंडेशन के द्वारा बहुत सारे अफ्रीका से लेकर के इंडिया में बहुत सारे लोगों या बच्चों या महिलाओं की मदद कर रहे हैं। तो वो क्या हो गए? फिलेंथ्रोपिस्ट, मतलब परोपकारी हो गए हैं। नेक्स्ट देखिए, इसी से रिलेटेड आपका वर्ड क्या है? लाइकेंथ्रोप। लाइकेंथ्रोप का मतलब क्या होता है? अवेयर वुल्फ। अवेयर वुल्फ का मतलब क्या कि जिसे हम हिंदी में कहते हैं भेड़िया मानो। जैसे कभी-कभी आपने देखा होगा नाटकों में, पिक्चरों में किसी एक पर्सन के बारे में बताया जाता है कि जब फुल मून की रात होती है तो वो उसका जो शरीर होता है वो इंसान से भेड़िया बन जाता है। तो ऐसे लोगों को क्या कहा जाता है? भेड़िया मानव। और उसके लिए एक टर्म स्पेसिफाई किया गया है लाइकेंथ्रोप। ओके, यहाँ पर भी आपका क्या है? एंथ्रोप। इसका मतलब क्या? मानव जाति से रिलेटेड है, लेकिन यहाँ पे चेंजेस हो रहे हैं। फिर तीसरा वर्ड देखिए क्या है? मिसैंथ्रोप। इसका मतलब क्या होता है? ये एकदम फिलेंथ्रोप का आप समझ लीजिए उल्टा ही है। Person who dislikes human kind and avoids human society, कि मतलब जो मानव जाति से नफरत करता हो और एकदम अवॉइड करता हो जो भी हमारी सोसाइटीज़ हैं उनको, ऐसे लोगों को क्या कहा जाता है? मिसैंथ्रोप। ठीक है, जैसे बहुत सारे आपके आतंकवादी वगैरह होते हैं, उनको क्या कहा जाता है? मिसैंथ्रोप। उनको मानव जाति से ही नफरत है, उनको किसी धर्म, संप्रदाय या किसी देश से मतलब नहीं, केवल अपना वो भला सोचते हैं, बाकी और सब लोगों से उनको नफरत होती है। तीस चौथा वर्ड क्या है इनका? एंथ्रोपॉइड। एंथ्रोपॉइड का मतलब क्या है? Resembling a human being in a form. मतलब एंथ्रोपॉइड अगर हम किसी भी चीज़ को, किसी वस्तु को कहते हैं या कभी-कभी किसी जानवर को कहेंगे तो उसका मतलब क्या होगा कि वो एकदम इंसानों की तरह दिख रहा है या इंसानों की तरह उसका बिहेवियर है। कई बार हम जब बनाते हैं रोबोट्स वगैरह तो उसको हम कहते हैं एंथ्रोपॉइड, या दूसरे टर्म में अगर हम कहें तो एंथ्रोपॉइड, मतलब एकदम इंसानों की तरह अगर वो बिहेवियर करता है तो उसको क्या कहा जाता है? एंथ्रोपॉइड। देखिए ये भी यहाँ पे एंथ्रोप आया है, मानव जाति से रिलेटेड होगा। और ये जो पांचवा आपका है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई जगह पे आता है, एंथ्रोपोलॉजी। एंथ्रोपोलॉजी का मतलब क्या होता है? The study of human societies and cultures and their developments. ये क्या अध्ययन, एंथ्रोपोलॉजी का मतलब क्या होता है? एक तरह का अध्ययन है। किस चीज़ का अध्ययन होता है इसमें? ह्यूमन सोसाइटीज़ का, जो हमारा मानव जाति निर्मित जो समाज है, कल्चर, और कैसे इसकी डेवलपमेंट हुई स्टेप बाय स्टेप, कितने ईयर्स में हम डेवलप हुए, पहले क्या करते थे, अब क्या करते हैं, ये सारी चीज़ें कहाँ पे स्टडी की जाती हैं? एंथ्रोपोलॉजी के अंदर। एक और वर्ड छठा क्या है एंथ्रोप से ही, एंथ्रोमॉर्फिक। एंथ्रोमॉर्फिक का मतलब क्या होता है? मॉर्फ का मतलब होता है रूप बदलना, ठीक है। एंथ्रोमॉर्फिक का मतलब मानव रूपी जो हो, जिसके अंदर हैविंग ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स, जो एकदम मानव की तरह दिखता हो, एकदम मानव की तरह दिखता हो, तो उसे हम क्या कहेंगे? एंथ्रोमॉर्फिक। तो ये आपका क्या है? एंथ्रोप, बहुत ही इंपॉर्टेंट रूट वर्ड। इसका मतलब होता है मनुष्य से, मानव जाति से रिलेटेड ये होता है।
चौथा हम देखते हैं, चौथा भी आपका इंपॉर्टेंट है, क्या है? आर्बिटर, ऐसे कह सकते हैं। तो इसका मतलब क्या होता है? आर्बिटर का मतलब क्या होगा? विटनेस, मतलब गवाह, या जज करना, या फिर अंपायर बनना किसी दो पक्ष के बीच में, तो उसका मतलब क्या होगा? आर्बिटर ही आएगा उसके बीच में शुरुआत में। तो यहाँ पे देखिए क्या है, पहला वर्ड इससे क्या बनता है? आर्बिट्रेशन। आर्बिट्रेशन का मतलब क्या होता है? मध्यस्थता। मध्यस्थता का मतलब क्या हो गया कि जैसे दो लोगों के बीच में किसी भी बात को लेकर के विवाद है, ठीक है, तो उस विवाद को सुलझाने के लिए हम क्या करते हैं? मध्यस्थता करवाते हैं। मतलब एक कॉमन पक्ष को लेते हैं जो दोनों की तरफ की बात सुनेगा और बताएगा कि कौन सही है कौन गलत है, क्या किसको करना चाहिए, ठीक है, वो क्या होगी? आर्बिट्रेशन होगी। आर्बिट्रेट का मतलब क्या होता है? ये वर्ब है इसका। आर्बिट्रेट का मतलब the settling of differences between parties by a person और पर्सन्स चूजन और एग्रीड बाय देम। मतलब जो दो पार्टियां जिस भी व्यक्ति को चुनेंगी ये मध्यस्थता करवाने के लिए, तो उसके लिए ये वर्ब होगा। मतलब इसका क्या होगा? ये आपकी क्रिया है, आर्बिट्रेट करना, ठीक है, मध्यस्थता करना। ओके, आर्बिटर का मतलब क्या होगा? ये आपका नाउन होगा उस व्यक्ति के लिए जो अंपायर या जज बनेगा बीच में, व्यक्तियों या पार्टियों के बीच में उनकी मध्यस्थता करने के लिए। सब में एक ही आपका आर्बिटर आर्बिटर आ रहा है, तो आप समझ जाइएगा इसका मतलब विटनेस या जज बनने से है। और आखिरी क्या है? आर्बिट्रेरी। इसका मतलब क्या होता है? विवेकाधीन या फिर डिसाइडेड बाय अ जज और arbiter rather than by a law और स्टैचू। मतलब क्या है कि जिस बात का निर्णय किया जाए किसी भी आर्बिटर के द्वारा, बजाय किसी और लॉ या फिर और किसी पर्सन के। जैसे हमारे यहाँ कोर्ट होती हैं तो कोर्ट आर्बिटर नहीं होती। जैसे हमारे यहाँ पंचायत लगती है गांव में, तो वो क्या होती है? आर्बिट्रेशन होती है एक तरीके की, जहाँ पे दो पक्षों की बात सुनी जाएगी और बताया जाएगा कि हाँ तुम्हारे साथ गलत हुआ है, तुम्हारे साथ सही हुआ है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। पांचवा हम देखते हैं क्या है? ऑग, ए यू जी। ऑग का मतलब क्या होता है? इंक्रीज या फिर बढ़ाना या फिर आगे की बात करना, ठीक है, वो क्या होता है? ऑग। तो इससे रिलेटेड और वर्ड क्या है? देखिए ऑगमेंट। ऑगमेंट का मतलब क्या होता है? Make greater by adding to it. मतलब किसी भी चीज़ को ग्रेट बनाना या फिर ज़्यादा बनाना, उसमें कुछ ना कुछ ऐड करके, तो क्या होगा? ऑगमेंट। ऑगमेंट का मतलब ये आपका क्या है? ए यू जी ऑग, ये आपका रूट वर्ड इसमें आया हुआ है, जिसका मतलब ही क्या होता है? इंक्रीज या फिर बढ़ाना। फिर इसी तरह क्या है? अगस्त। अगस्त का मतलब क्या होता है? वैसे तो महीना भी होता है, और अगस्त की मीनिंग क्या होती है? Having great importance and specially of the highest social class. मतलब जब कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा प्रतापी होता है, एक हिंदी का बहुत सटीक वर्ड है प्रतापी, या फिर बहुत ज़्यादा जिसके सोसाइटी में आ, कहते हैं कि बहुत ज़्यादा इज्जत हो, मान सम्मान हो, तो उसके लिए वर्ड यूज़ करते हैं अगस्त का मतलब अधिक से मतलब होता है यहाँ पे अगस्त। फिर क्या है? ऑगरी। ऑगरी और ऑगर आपका एक ही आपके वर्ड है, लेकिन यहाँ पे बस नाउन और वर्ब का डिफरेंस है। ऑगर का मतलब नाउन होगा, ऑगरी का मतलब वर्ब होगा। यहाँ भी आपका ए यू जी आया हुआ है, इसमें भी, इसमें भी, दोनों के मतलब क्या है? ऑगरी का मतलब होता है a sign of what might happen in the future. मैंने जैसे बताया आगे की बात करना।
कि भविष्य में क्या होगा, जो भविष्यवाणी जिसको कहते हैं हिंदी में, उसके बारे में अगर कोई बताता है कि भविष्य में आज से दो साल के बाद प्रलय आ जाएगा या क्या हो जाएगा, बहुत सारी भविष्यवाणियाँ हम सुनते रहते हैं अक्सर, तो उसे हम कहते हैं ऑगरी। और ऑगर का मतलब वो व्यक्ति जो इस बात को लेकर के चलता है कि हाँ मुझे भविष्य देखना आता है, मैं बताता हूँ कि आगे भविष्य में क्या होगा, तो उसे हम क्या कहेंगे, ऑगर। ये आपका है नाउन और ये है आपका वर्ब। ठीक है, मेरे ख्याल से आपको समझ में आया। तो ये पांच सेंटेंस मैं आपके लिए इस वीडियो में लेके आया था। काफ़ी छोटी वीडियो है, लेकिन इस बात से आप समझ सकते हैं कि यहाँ से अगर आप पढ़ते हैं रूट वर्ड्स को तो कितने सारे मीनिंग्स आप खुद से भी निकाल सकते हैं। भले ही आपने कभी उनको देखा ना हो, लेकिन आपको रूट वर्ड अगर पहचानना आ जाएगा तो आसानी से समझ जाएंगे कि इस वर्ड का मतलब क्या हो सकता है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो पसंद आया कि नहीं, ताकि मैं इस तरह की और वीडियोस आपके सामने ला सकूं और आपके सामने नए नए इस तरह के शब्द लेके आऊं। रूट वर्ड अगर जानते रहेंगे तो काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा वोकेबलरी। तो ये वीडियो कैसा लगा आपको आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, और वीडियो अगर पसंद आया है तो इसे लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। मैं english vocabulary के और सारे पार्ट्स बनाने की कोशिश कर रहा हूं जिसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वर्ड्स आपके लिए सम्मिलित कर सकूं। लेकिन जब आप कमेंट और लाइक करेंगे तभी मुझे पता चलेगा कि आपको पसंद आ रहा है और इस क्षेत्र में भी आगे बढ़ा जा सकता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आप भी इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपके सामने आती रहेंगी और आपको तुरंत की तुरंत अपडेट मिलती रहेगी। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.